Jai Shri Ram मेरे प्यारे सभी भाइयों बहनों को। जो आज का हमारा विषय है वो है अकाल मृत्यु को लेके। जो मनुष्य होते हैं उनकी अकाल मृत्यु क्यों हो जाती है, उसके पीछे क्या मुख्य कारण है। तो इसके पीछे जो है कई कारण है जो मैं आज आपको बताऊंगी। इस वीडियो के माध्यम से आप आशा करती हूँ मैं आपको जो है चीज़ें समझ में आएंगी। तो सबसे पहले तो हम ये जान लें कि अकाल मृत्यु और आत्महत्या दोनों चीज़ें जो हैं अलग हैं। अकाल मृत्यु के कारण अलग हैं, आत्महत्या जो हम करते हैं उसके पीछे उसके कारण अलग हैं। तो मैं कभी आपको किसी दूसरे वीडियो में बताऊंगी आत्महत्या का जो कारण है वे क्या है और अकाल मृत्यु के जो कारण है वो क्या है। अकाल मृत्यु जो है वो इंसान के प्रारब्ध से भी जुड़ी हुई होती है और इंसान के इस जन्म से भी जो है हम अकाल मृत्यु को देखते हैं। तो जो अकाल मृत्यु है वो एक हम ये देखते हैं कि अच्छे इंसानों की भी हो जाती है और बुरे इंसानों की तो होती है। और कई बार ऐसा होता है कि बुरे इंसान जो है लंबे समय तक जीते रहते हैं, वो एक अलग विषय है कि उनकी अकाल मृत्यु क्यों नहीं हो पाती, लेकिन बहुत से बुरे इंसानों की अकाल मृत्यु भी होती है जो हम देखते हैं जीवन में। तो वो वे अलग विषय हैं, वे मैं कभी बना उनमें वीडियो बनाऊंगी। अभी अभी के लिए मैं आपको बता दूं कि अकाल मृत्यु जो है वो उसका इस जन्म में प्रारब्ध है कि उसने पिछले जन्म में कैसे कर्म किए हैं, उसके अनुसार वो अकाल मृत्यु का योग जो है अपनी कुंडली में लिखवा करके लेके आता है। अगर कोई इंसान अच्छा है जिसने अपने जीवन में बहुत अच्छे कर्म किए हैं लेकिन उसकी अकाल मृत्यु हो जाती है, तो हम उसको ऐसे कहते हैं कि भाई वो बहुत अच्छा इंसान था, उसने इस जीवन में कभी किसी का बुरा नहीं किया, लेकिन उसकी किसी भी दुर्घटनावश या फिर उसकी कोई भी वजह हो सकती है अकाल मृत्यु की, उसकी वजह से उसकी डेथ हो गई। तो इसके पीछे उसके पिछले जन्म के या फिर उसने इतना एक आत्मा जो होती है उसके बहुत जन्म होते हैं, तो वो उसने किसी जन्म में ऐसा कर्म किए हैं जिसकी वजह से वो जो है इस जन्म में अकाल मृत्यु को प्राप्त हुआ। यानी कि उसने अपना प्रारब्ध ऐसा कर रखा था कि वो उसका पूरा हुआ, इस जन्म में अकाल मृत्यु को वो प्राप्त हुआ। कोई भी अच्छा इंसान, उसकी मैं आपको बता रही हूँ। और अगर कोई बुरा इंसान है वो अकाल मृत्यु को प्राप्त हो जाता है, तो वो अपने साथ बहुत सी बद्दुआएं लेके चलता है, किसी की आत्मा दुखाता है कभी किसी की। तो जो आत्मा से अगर एक होता है कि किसी की भी बद्दुआ जो है वो लग सकती है, कई बार ऐसा होता है कि बददुआएँ भी जो हैं, अच्छे इंसान होते हैं, उनकी आत्मा से निकली हुई या फिर बुरे इंसान होते हैं, उनकी आत्मा से भी निकली हुई, किसी की भी जो है बददुआ लग सकती है आपको। तो एक जो बुरा मनुष्य होता है, उसके पीछे जो है बददुआएँ लग जाती हैं और कोई एक ऐसी जैसे सरस्वती माँ है, किसी समय उसकी ज़ुबान पे बैठ जाती है, जो इंसान बददुआ देते हैं और उसकी वो सच हो जाती है तो वो इस कारणवश भी जो है अकाल मृत्यु को बुरा इंसान जो है वो प्राप्त करता है इस जीवन में। बाकी दूसरा इसका मुख्य कारण ये है कि जैसे इंसान के कर्म, हम कोई भी बुरे कर्म करते हैं, अगर हम उनका पश्चाताप करके इसी जीवन में एक हमने बुरा कर्म किया, दो किए, तीन किए, लेकिन हम अगर उनको कंटिन्यू रखते हैं तो एक ना एक दिन हमारी अकाल मृत्यु निश्चित है, क्योंकि पाप का घड़ा जो है वो भर जाता है। तो इस वजह से भी इंसान की जो है अकाल मृत्यु हो जाती है। अगर हम पश्चाताप करके हम जो है भगवान की चौखट पे नाक रगड़ के क्षमा मांगते हैं तो प्रभु इतने दयालु हैं कि वो माफ़ भी कर देते हैं। अगर हम अपनी कुंडली में अच्छा पूरी आयु का योग लिखवा करके लेके आए हैं तो कई बार ऐसा होता है कि अगर हम अच्छे कर्म अपने कंटिन्यू रखते हैं, बुरे कर्म हमने पीछे कर चुके, लेकिन हम आगे अच्छे कर्म करते हैं तो हमारी अकाल मृत्यु भगवान टाल भी देते हैं। तो अकाल मृत्यु के जो हैं ये कुछ कारण हैं। मैं आशा करती हूँ कि आपको जो मेरा आज का विषय था अकाल मृत्यु से लेके वो आपको समझ में आया होगा। और अगर आपको समझ में आया तो आप इस चैनल को थोड़ा आगे बढ़ाने में प्लीज़ मेरी मदद कीजिए। शेयर कीजिए वीडियो को, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। मैं आपके सभी जो भी सवाल हैं उनका जवाब पूरा पूरा देने की कोशिश करूँगी। Jai shree ram, जय बालाजी महाराज। प्रभु आप सब पे अपनी दया दृष्टि कृपा दृष्टि बनाए रखे। जय श्री सीताराम।